दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं the BNY news, मैं विवेका। इन दिनों जो देश की हालात है, इस हालात पर अब चिंतन मनन आम लोगों के अलावे फिल्मी दुनिया के नेत्री, अभिनेत्री और अभिनेता तक करने लगे हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि जो हालात देश के बन रहे हैं, यह हालात देश के विकास के लिए बहुत बड़ा बाधक होने जा रहा है। Raj babbar जो अभिनेता भी हैं और नेता भी हैं, उन्होंने कहा है कि जो हालात देश की है, जिस तरह लोग सड़कों पर आ चुके हैं, इससे साफ यह जाहिर होता है कि भारत के लोगों को अब भारत के सरकार पर विश्वास नहीं रह गया। भारत सरकार के सोचे समझे कार्य, वोट की राजनीति अब पूर्ण रूपेण असफल होती जा रही है और केंद्र सरकार द्वारा जो साजिश रची गई थी वोट बैंक की, अब तेजी से भारत सरकार की वोट बैंक खिसक रही है। अब जनता जाग चुकी है, जनता जानने लगी है कि भारत में बेरोजगारी बढ़ी है, महंगाई बढ़ चुकी है, आर्थिक मंदी देश में है, कल कारखाने बंद हो रहे हैं, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है। ऐसी स्थिति में सरकार को इस बिंदु पर उपाय सोचने के बजाय तरह तरह के प्रपंच रचते देख आम लोग अब सरकार से रुष्ट होकर सड़कों पर आना प्रारंभ कर दिया है। वहीं अभिनेत्री हुमा कुरैशी, चर्चित अभिनेत्री हुमा कुरैशी कहती है कि महाराष्ट्र हो या बिहार हो, पूरे भारत में लोग सड़कों पर आ चुके हैं, लोगों में उबाल है, लोग सरकार के कुछ नीतियों का विरोध कर रहे हैं जो नीति सरकार की उचित नहीं है। इन नीतियों के खिलाफ लोग सड़क पर आ चुके हैं, लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। जरूरत है देश को विकास की ओर ले जाने की, जरूरत है आम लोगों को शांति देने की, आम लोगों को समझाने की और इस वक्त जो हालात देश के बने हैं, उससे सारे लोगों को चिंता चिंता बनी हुई है। कई ऐसे अर्थशास्त्री हैं जो कहते हैं कि देश की अर्थव्यवस्था बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ा गई है और आए दिन विरोध प्रदर्शन के कारण देश के अंदर की अर्थव्यवस्था और डगमगाने लगी है। देश में बेरोजगारी है, भूखमरी है, महंगाई है, नौजवानों को रोजगार नहीं है, लोगों में गुस्सा है, लोग इंतजार करते करते थक गए हैं और अब थक कर नौजवान सड़कों पर आने लगे हैं और जो इन दिनों आम लोगों की भीड़ सड़क पर दिखती है विरोध प्रदर्शन करते, वह स्वतः भीड़ की रूप ले लेती है। इससे साफ जाहिर होता है कि भारत में अब लोग मजबूर होकर सड़कों पर आ रहे हैं और सरकार के नीतियों का विरोध कर रहे हैं। तो फिल्मी दुनिया के नेता, अभिनेता, अभिनेत्री सहित सारे लोग देश के शुभचिंतक चिंतित हैं कि जो हालात बनती जा रही है, इस हालात में सुधार होना अति आवश्यक है। लोगों का ध्यान भटक रहा है, लोग सड़कों पर आ रहे हैं, विरोध प्रदर्शन हो रहा है। यह देश के एकता अखंडता के लिए ठीक नहीं है। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, share करें, कमेंट करें, मेरे चैनल कमेंट करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को subscribe करें लाल बटन और घंटी दबाकर, ताकि आपको मेरा वीडियो मिलता रहे। और फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।